जैसा कि 22 फरवरी 2022 को 12,460 शिक्षक भर्ती की सुनवाई निर्धारित है, तो उसी को लेकर थोड़ी सी जानकारी प्राप्त हुई है जो आप सभी के साथ शेयर करना आवश्यक है। तो फटाफट वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप देख सकते हैं कि 22 फरवरी को केस लिस्टेड हो चुका है, लेकिन किस नंबर पर है ये नहीं है, इसे लिस्टेड यहाँ पर करवाना पड़ेगा। तो इसके लिए मोहित कुमार द्विवेदी जो हैं वो आज लखनऊ में विभिन्न अधिकारियों से भी मिले, ऐसी जानकारी भी है। और प्राप्त जानकारी के अनुसार जो उन्होंने पोस्ट के माध्यम से बताई है उसके माध्यम से यही जानकारी है कि कल सुबह दस बज के तीस मिनट पर जैसे ही कोर्ट बैठेगी और बैठने के बाद कोर्ट को मेंशन में यहाँ पर जो केस है 12,460 का 613 उसे मेंशन करवाया जाएगा। ठीक है, तो मेंशन करवाने के बाद चीज़ें स्पष्ट होंगी कि जो सुनवाई है वो लंच के पहले होगी या लंच के बाद। लेकिन पूरी उम्मीद है कि जो सुनवाई है वो लंच के बाद ही होगी, अगर होगी तो लंच के बाद ही होगी। और ये भी जानकारी है कि सबसे पहले सरकारी अधिवक्ता यानी एजी साहब सरकार की तरफ से अपना पक्ष 12,460 शिक्षक भर्ती के लिए रखेंगे और उसके बाद ही जो यहाँ पर अपील करता है यानी कि 613 में मोहित कुमार द्विवेदी zero janpad की तरफ से उनको मौका मिलेगा। उसके बाद ही लास्ट में 51 जनपद के जो भी लोग होंगे उनको यहाँ पर मौका दिया जाएगा। उसके बाद जो बचे होंगे जैसे कि जो चयनित हैं, जो नौकरी कर रहे हैं, फिर उनको मौका दिया जाएगा। तो सभी को क्रमवार सुनने के बाद ही जो अंतरिम आदेश है वो आपको कोर्ट के माध्यम से देखने को मिलेगा। तो कल सुबह का वीडियो का इंतजार करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सुबह ही हम आपको अपडेट दे देंगे कि केस मेंशन हुआ है या नहीं हुआ है, हुआ है तो कितने बजे तक सुनवाई हो पाएगी।